अंपायर के फैसले पर आग बबूला हुए रिश्यप पंत देखिए ड्रेसिंग रूम में जाते वक्त गुस्से में पंत ने क्या किया जी हाँ, वान खेडे में खेले जारहे भारत और निजलेंड के बीच तीसरा और आखरी टेस्ट मैच काफी रुमान चक रहा लेकिन अंपायर के एक फैसले पर बड़ा विवाद हो गया 147 रणों का पीछा कर रही भारतिय टीम शुरुवात में लड़ खड़ा गई परन्तु पंत ने पारी को संभालते हुए शानदार अधश्य तक जड़ा लेकिन 22 वे ओवर की चौथी गेंद पर थार्ड अंपायर द्वारा पंत को कैच आउट दे दिया गया परन्तु पंत अंपायर के इस फैसले से काफी नराज दिखें क्योंकि उनका मानना था कि गेंद बल्ले से नहीं बलकि पैट से ठकराई है पवेलियन लोटते वक्त रिशापंत गुसे में ड्रेसिंग रूम के दरवाजे पर पंच करते दिखे और साथी खिलाडियों से इस बारे में बात करते हुए नजार आए दोस्तों आपके हिसाब से पंत आउट थे या नहीं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं